हेलो my dear friends, मैं Vivek Kumar आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल UV Competitions में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान CET Exam 2024 को लेकर एक बड़ी खबर है। साथियों, मेरे सीईटी यानी कि समान पात्रता परीक्षा में नए नियम लागू हो सकते हैं। प्रदेश में समान पात्रता परीक्षा में नए नियम लागू करने की कवायद है। अगर ऐसा हुआ तो सीईटी भर्ती आधार पर 1000 से कम पदों पर होने वाली भर्तियों में परीक्षाओं में 25 गुना अभ्यर्थियों को मौका देने की पहल है। अभी तक 15 गुना कैंडिडेट्स को सीईटी में क्वालिफाई किया जाता था। अगर नए नियम चेंज बदले तो नए नियम लागू होने के बाद 1000 से कम पदों की जो भर्ती होगी उनमें 15 गुना की जगह 25 गुना कैंडिडेट को मौका दिया जाएगा। क्या कहा राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने, आइए जानते हैं कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से बीते साल कराई गई समान पात्रता परीक्षा में सफल रहे 25 गुना अभ्यर्थियों को महिला पर्यवेक्षक और छात्रावास अधीक्षक जैसी भर्तियों में शामिल करने की मांग उठ रही है। आपको बता दें, महिला पर्यवेक्षक आंगनबाड़ी सुपरवाइजर का एग्जाम 22 जून 2024 को होने वाला है। हालांकि कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष आलोक राज ने सोशल मीडिया पर पोस्ट से ये स्पष्ट कर दिया है कि फिलहाल सीईटी बेस्ड एग्जाम में नोटिफिकेशन में लागू नियम के अनुसार 15 गुना अभ्यर्थियों को शामिल किया जाएगा। प्रदेश में समान पात्रता परीक्षा में नए नियम लागू करने की कवायद चल रही है। माना जा रहा है कि 1000 से कम पदों पर होने वाली भर्ती में 15 गुना की जगह 25 गुना अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा। ये नियम सितंबर और अक्टूबर में होने वाली सीईटी ट्वेल्थ लेवल और cet graduation level पर लागू होगा। राजस्थान युवा शक्ति एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष मनोज मीणा ने बीते साल हुई समान पात्रता परीक्षा के आधार पर एक सौ छिहत्तर पदों पर होने वाली महिला पर्यवेक्षक महिला अधिकारिता, 202 पदों पर महिला पर्यवेक्षक आंगनबाड़ी में कम पद होने के चलते 25 गुना अभ्यर्थियों को मौका देने की मांग की थी। इसी प्रकार 209 पदों पर पर्यवेक्षक महिला सीधी भर्ती और अल्पसंख्यक मामलात विभाग में 112 पदों पर छात्रावास अधीक्षक सीधी भर्ती परीक्षा में भी कम पदों के चलते 25 गुना कैंडिडेट को मौका देने की मांग उठाई थी। इसी लेकर कार्मिक विभाग के अधिकारियों से भी मनोज मीणा जी ने मुलाकात की थी। तो मेरे प्यारे साथियों, पिछले साल जो सीईटी हुई थी उसमें यह नियम लागू नहीं होगा, लेकिन अगर नए नियम बदले तो 2024 में होने वाली सीईटी एग्जाम में यह नियम लागू हो जाएगा। 25 गुना कैंडिडेट को पास किया जाएगा। देखते हैं होता है क्या, क्या रहती है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की रणनीति, क्या आते हैं नए नियम। अपडेट्स के लिए देखते रहे और बने रहे आपके और अपने YouTube चैनल UV Competitions के साथ। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।